दुनिया में अब सोडियम आयन बैटरियों को लेकर जबरदस्त उत्साह दिख रहा है। दुनिया में लिथियम आयन बैटरियों सबसे बड़ी निर्माता कंटेम्परेरी एम्पेरेक्स टेक्नोलॉजी कैटल ने भी सोडियम आयन बैटरियों का निर्माण करने की घोषणा की है। यह चीन की कंपनी है। चीन की दूसरी company BYD sodium ion battery का उत्पादन करने वाली है। इन दोनों से ही दो कदम आगे बढ़कर चीन की ही कंपनी हिना बैटरी टेक्नोलॉजी ने तो सोडियम आयन बैटरी बना भी दी है। भारत में भी पुणे बेस्ड केपीआईटी टेक्नोलॉजीज ने सोडियम आयन बैटरी तकनीक का एक छोटे समूह में आंतरिक परीक्षण किया गया है। सोडियम आयन और लिथियम आयन दोनों रिचार्जेबल बैटरी प्रौद्योगिकियां हैं, लेकिन दोनों के बीच कुछ महत्वपूर्ण अंतर हैं। लिथियम आयन बैटरी में सोडियम आयन बैटरियों की तुलना में अधिक ऊर्जा घनत्व होता है। इसका मतलब है कि लिथियम आयन बैटरी प्रति यूनिट वजन या आयतन में अधिक ऊर्जा संग्रहीत और वितरित कर सकती है। इस वजह से ये सोडियम आयन बैटरी की तुलना में ज्यादा ड्राइविंग रेंज दे सकती है। सोडियम आयन बैटरी की कीमत लिथियम आयन बैटरियों की तुलना काफी कम होने की संभावना है। लिथियम की सप्लाई लिमिटेड है, जबकि डिमांड बहुत अधिक है। लिथियम की कीमत अस्सी हजार डॉलर प्रति टन है। वहीं सोडियम हाइड्रोक्साइड की कीमत करीब 800 डॉलर प्रति टन है। वहीं दूसरी ओर दुनिया में लिथियम की तुलना में सोडियम का भंडार सैकड़ों गुना अधिक है। इसी वजह से sodium ion battery lithium ion के मुकाबले 30 फीसदी तक सस्ती हो सकती है। सोडियम आयन बैटरी की परफॉर्मेंस पर तापमान का कोई असर नहीं होता। यह लो और हाई टेम्परेचर में भी बेहतर परफॉर्म करती है। इसका सीधा सा मतलब यह है कि गर्मी और सर्दी के मौसम में इसमें किसी तरह की दिक्कत नहीं आती। लेकिन लिथियम आयन बैटरी तापमान के प्रति संवेदनशील है। अत्यधिक कम या ज्यादा तापमान में बैटरी दिक्कत देनी शुरू कर देती है। पिछले कुछ वर्षों में लिथियम आयन बैटरियों को बड़े पैमाने पर विकसित और परिष्कृत किया गया है, जिसके परिणामस्वरूप एक परिपक्व और सुरक्षित तकनीक सामने आई है। सोडियम आयन बैटरियां अपेक्षाकृत नई हैं और अभी भी अनुसंधान एवं विकास के दौर से गुजर रही हैं। इसलिए अभी ये कहना मुश्किल है कि ये लिथियम आयन से ज्यादा सुरक्षित है या नहीं। जरा सोचिए, आपकी कार में पेट्रोल, डीजल, सीएनजी की टेंशन हमेशा के लिए खत्म हो जाए तो, आपकी कार नमक से चलने लगे तो रोमांचित हो गए ना? इलेक्ट्रिक उपकरणों से लेकर इलेक्ट्रिक कार तक बैटरी के लिए लिथियम सबसे ज्यादा जरूरी है, लेकिन समस्या ये है कि इसका भंडार सीमित है। इस सेक्टर में ऑस्ट्रेलिया और चीन की बादशाहत है, जबकि अर्जेंटीना, यूक्रेन, चिली जैसे देशों में भी लिथियम के भंडार हैं। अब भारत में भी जम्मू कश्मीर में इसका भंडार मिला है। वर्ष 2040 तक लिथियम की खपत 50 गुना बढ़ जाएगी। लेकिन इतना लिथियम आएगा कहाँ से? वैज्ञानिकों के अनुसार लिथियम की जगह नमक और रेत भी एनर्जी का स्रोत हो सकते हैं। इन विकल्पों के विकसित होने में भले ही थोड़ा वक्त लगे, लेकिन नमक लिथियम का सस्ता और टिकाऊ विकल्प बन सकता है। डॉट दुनिया में इलेक्ट्रिक वाहनों की संख्या में दिनों दिन बढ़ोतरी हो रही है। इलेक्ट्रिक वाहन खरीदने वाला व्यक्ति ईवी बैटरी की ज्यादा कीमतों को लेकर हमेशा चिंतित रहता है। फिलहाल ईवी में लिथियम आयन बैटरियों का इस्तेमाल हो रहा है। ये बैटरियां काफी महंगी हैं। इनका प्राइस वाहन की कीमत का 40 फीसदी तक हो सकता है। लेकिन अब कुछ कंपनियों ने सोडियम आयन बैटरी भी बना दी है। सोडियम आयन बैटरी आने के बाद इलेक्ट्रिक वाहनों की कीमत 30 फीसदी तक घटने की उम्मीद है।
इसका मतलब है कि अगर लिथियम आयन की जगह टाटा नेक्सन ईवी में यह बैटरी लग जाए तो इसकी कीमत चौदह दशमलव सात पाँच लाख रुपए से घटकर दस लाख रुपए हो सकती है। इस संभावना पर दुनिया की कई कंपनियों ने काम करना शुरू कर दिया है। आइए इसे जरा विस्तार से समझते हैं। नमक का रासायनिक नाम है सोडियम क्लोराइड। इससे क्लोरीन को अलग कर देने पर सोडियम मिलेगा। केमिस्ट्री के सीनियर टीचर डॉ सरयुग गुप्ता बताते हैं कि सोडियम और लिथियम में समान गुण होते हैं। ये दोनों ही धरती पर पाई जाने वाली क्षारीय धातुएं हैं। दोनों के बाहरी आवरण में एक इलेक्ट्रॉन होता है। दोनों ऑक्साइड नहीं बनाती और समान तरह की प्रतिक्रियाएं करती हैं। लिथियम की तुलना में सोडियम बेहद सस्ता होता है। ऐसे में सोडियम को गरीबों का लिथियम कहा जा सकता है। अब बात करते हैं सोडियम से बैटरी तैयार होने की संभावना पर। लिथियम की बैटरियों को सोडियम से बनी बैटरी से बेहतर बताया जाता है, लेकिन लिथियम की डिमांड ज्यादा है और भंडार कम। ऐसे में सोडियम की बैटरी बेहद सस्ता विकल्प हो सकती है। करीब 10 साल पहले जहां इसकी कीमत करीब 4,500 डॉलर प्रति टन के करीब थी, वहीं आज इसकी कीमत 80,000 डॉलर प्रति टन के भी पार पहुंच गई है। दूसरी ओर लिथियम की तुलना में सोडियम का भंडार सैकड़ों गुना अधिक है, जबकि कीमत की बात करें तो सोडियम हाइड्रोक्साइड 800 डॉलर प्रति टन से भी कम है। यानी यह सस्ता भी है और सप्लाई भी पर्याप्त। लिथियम दुनिया में हर जगह मौजूद नहीं है, वहीं सोडियम हर जगह आसानी से उपलब्ध है। खासकर बड़े समुद्री तटों वाले अपने भारत में तो इसका बड़ा भंडार है। कई सारी कंपनियां सोडियम आयन बैटरी बनाने की दिशा में काम कर रही हैं। हालांकि लिथियम की तुलना में सोडियम आयन बैटरियां कम ऊर्जा स्टोर कर सकती हैं। यानी आपको लिथियम आयन की बैटरी के बराबर ऊर्जा पाने के लिए उसकी तुलना में काफ़ी भरी बैटरी की ज़रूरत होगी। लिथियम आयन बैटरी को हजारों बार चार्ज डिस्चार्ज किया जा सकता है, जबकि सोडियम आयन बैटरियों में इतना पोटेंशियल नहीं है। मुकेश अंबानी की Reliance Industries British firm Faradion Faradion को खरीद चुकी है। फेराडियन का दावा है कि उसकी बैटरियां प्रति किलो 160 what our की एनर्जी स्टोर कर सकती है। वहीं दूसरी ओर अन्य कंपनियां भी इस दिशा में फोकस बढ़ा रही हैं। इलेक्ट्रिक कारें उनकी बैटरी की लागत व कीमत के चलते महंगी होती हैं। लिथियम की तुलना में देखें तो सोडियम करीब 100 गुना सस्ता है। सोडियम आयन बैटरियों का इस्तेमाल कारों को किफ़ायती बनाने में किया जा सकता है। किसी इलेक्ट्रिक व्हीकल की कीमत का एक बड़ा हिस्सा तो बैटरी का ही होता है। अब आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि अगर बैटरियां 100 गुना तक सस्ती हो जाएं तो इलेक्ट्रिक व्हीकल कितने अधिक सस्ते हो सकते हैं। दोस्तों, वीडियो में दी गई जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। Thank you.